हेलो दोस्तों, S R electronic channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज बताएंगे दोस्तों कि डिजिटल multimiter की सहायता से इस सीलिंग फैन की वाइंडिंग को कैसे पता करेंगे कि इसका coil सही है या जल चुका है दोस्तों। अगर जल चुका है तो किस तरह से इसको पता लगता है डिजिटल multimiter की सहायता से, और नहीं जला है और सही है तो किस तरह से इसका रीडिंग मिलता है। तो चलिए दोस्तों इसका स्टार्ट करते हैं चेक करने के लिए। ये देखिए, वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों, वीडियो को एक तरफ से देखें कि इसको आप वीडियो में पूरा देख के आपको सीख सकें दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसका कैपेसिटर है जो कि ढाई एम एफ डी का लगा है दोस्तों। ये देखिए, इसको निकाल लेते हैं दोस्तों, इसका कैपेसिटर को कनेक्शन को। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से निकाल दिए। अभी इसमें तीनों वायर है, तो तीनों वायर में डिजिटल multimiter की सहायता से इसको किस तरह से चेक करेंगे इसको, ये देखिए आप पता चल जाएगा। तो डिजिटल multimiter को देखिए इस तरह से इसको कंटिन्यूटी के रेंज में लाना है दोस्तों, इसमें सेट करना है हमको इस स्विच को। ये देखिए, तो इसमें हमने सेट कर दिया है कंटिन्यूटी बजर डायोड का रेंज है जिसमें से बीप साउंड सुनाई देता है। देखिए इस तरह से इस रेंज पे आप सेट कर लीजिएगा दोस्तों डिजिटल multimiter को। ये देखिए, उसके बाद ये तीनों वायर में समझ जाते हैं कि इसमें से कॉमन और रनिंग स्टार्टिंग कौन सा है, और कैसे पता करेंगे कि इस coil का सही है या इसका coil winding जल चुका है। अगर जल चुका है तो किस तरह से आएगा, और नहीं जला है सही है तो किस तरह से रीडिंग आता है दोस्तों। ये देखिए इसमें ऐसे पता लग जाता है। तो चलिए दोस्तों एक वायर को इसमें कनेक्शन लगाते हैं इसे, और दूसरा वाला को ये देखिए, देखते हैं। तो इसमें रीडिंग दिखा रहा है, इसमें बीप साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, इसमें रीडिंग दिखा रहा है। मीटर की तरफ ध्यान दीजिएगा दोस्तों आप, ये देखिए, तो इसका मतलब इसका ये रीडिंग है दिखा रहा है, तो ये सही है। अब दूसरा वाला देखते हैं दोस्तों, इसमें दिखा रहा है, ये देखिए दोस्तों, तो इसका मतलब ऐसे भी सही है। अगर आपका डिजिटल multimiter में अगर कुछ शो नहीं करता, जैसे कि मान के चलिए मैं इसमें एग्जाम्पल के लिए इसे टच कर रहा हूँ, देखिए ऐसा अगर कुछ शो नहीं करता तो समझ जाते कि आपका ये वायर आपको कहीं से ब्रेक हो चुका है या आपका डिजिट coil आपका ख़राब हो चुका है। तो ऐसे ही होता है, अगर लगातार अगर बीप की साउंड सुनाई दे और जीरो जीरो शो होने लगा इस तरह से, तो इस कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपका नज़दीक से ही आपका कनेक्शन ये जो कहीं से कहीं शॉर्ट हो चुका है दोस्तों। तो इसी तरह पता लगाया जाता है दोस्तों, बिल्कुल आसान तरीका से। ये देखिए दोस्तों, ऐसे ही।
इस तरह से लगाओगे तो इसका जो रीडिंग है वो शो करेगा, तो आप समझ लेना कि ये जो है ये वाला ऐसे ही रीडिंग दिखाता है, तो समझ जाना कि ये सही है। अगर कुछ भी रीडिंग अगर शो नहीं करे तो समझ जाना कि ये ख़राब हो चुका है दोस्तों। इस तरह से ये देखिए, अगर इसमें से अगर याद आपको भी रहना चाहिए कि इसमें जो रनिंग का है, रनिंग का है तो 200 से कुछ दो ढाई सौ कुछ होना चाहिए, दो तीस से उधर ही होना चाहिए दोस्तों आपका रीडिंग, ताकि आपका फैन सही है। अगर ज़्यादा शॉर्टिंग हो गया होगा कहीं से, अगर आपका वाइंडिंग जो है कहीं से शॉर्ट हो जाता है तो आपका रीडिंग ज़्यादा भी शो करने लग जाता है या कुछ कम भी शो करता है दोस्तों। ये देखिए, जैसे कनेक्शन में इसे स्पार्किंग होके कहीं लूज कनेक्शन हो जाता है तो रीडिंग आपका गलत भी शो करने लग जाता है दोस्तों, जिससे कि आपको इसको खोल के आप एक बार चेक करके भी देख सकते हैं दोस्तों। जब गलत रीडिंग शो करने लगे तो या शॉर्टिंग हो जाता है तो भी आप देख सकते हैं कि आपका पूरा coil आपका जल चुका है या सही है। ये देखिए, तो इसी तरह से पता आसानी से लगाया जा सकता है दोस्तों। तो इसमें ये है और ये देखिए, तो ये हो गया आपका स्टार्टिंग का दोस्तों, जिसमें ज़्यादा रीडिंग शो करे तो उसमें ये हो गया। और दोनों का प्लस करके अगर इसमें शो करता हो, ये देखिए, तो दोनों का प्लस करके इस तरह से रीडिंग शो करने लगता है तो ये समझ जाना कि ये एक दोनों में से ही एक स्टार्टिंग है और एक रनिंग है दोस्तों, ऐसे ही। और जब बचा है एक तो यही समझ लेना कि ये कॉमन वायर है। इसी तरह से आपको डिजिटल multimiter से सहायता से भी आप आसानी से अपने घर पर ही चेक कर सकते हैं दोस्तों कि आपको मैकेनिक के पास लेके जाना नहीं पड़ेगा दोस्तों। अगर मैकेनिक के पास लेके जाएंगे तो आप डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का चार्ज लेके भी आप लुटा सकते हैं दोस्तों इसी चीज़ के लिए। अगर आपको थोड़ा बहुत भी अगर जानकारी नॉलेज होगा तो आप इस चीज़ से आप बच सकते हैं इस खर्चा को कराने से। तो ये देखिए दोस्तों, अगर आपको सीरीज बल्ब से भी आपको टेस्ट करने के लिए मतलब सिखा सकता हूँ, अगर आप कमेंट करेंगे हमें प्यारा सा, तो अगला वीडियो हम ज़रूर बनाएंगे दोस्तों आपके लिए। इसको आसानी से भी सीरीज बल्ब से भी टेस्ट किया जा सकता है दोस्तों इसको इस तरह से। तो I hope video देख के पसंद आया ही होगा दोस्तों। वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पे नए हो हमारे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना दोस्तों, ताकि आने वाला हर लेटेस्ट वीडियो आपको जल्दी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए।